अब हम फ्रेंज सुची तैलहाबादी किचन में आप सभी का स्वागत ये एक कटोरी हम चावल लिये थे इसको तीन चार घंटे भीगा लिये थे को धूल के मिक्सिजार में लेते हैं मिक्सिजार में रखके हलका सा पानी डाल कें पीस लेते हैं इस तरीके से लेखिए यह पीस लिए हैं हम यह बेटर इस तरीके से देखिए मेडियम है अब हम इसमें एड़ करेंगे तीन चमज बेशन इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे हलका साम नमक एड़ कर रहे हैं अब हम इसको अच्छी तरीके से मिला ले रहे हैं ताकि बेशन और चावल के वेटर में अच्छी तरीके से मिल जाए यह बहुत ही कुर्कुरा और प्रिस्पी बनेगा इसमें हलका सा मिठा सोडा एट कर रहे हैं इसको को देखिए इस तरीके से बराबर हम मिलल दे रहे हो इस तरीके से इस तावर रख दियें हैं गरम हो रहा है और लगा दे रहे हैं अब हम इसमें वेटर डालेंगे देखिए इसको बरावर हम फैला देंगे अच्छे तरीके से कि यह चावल का ढोसा बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनेगा और बहुत ही स्वाधिष्ट बनता है आप जरू ट्राई करिएगा अब इसमें उपर हलका से हमार लगा दे रहे हूं कि यह देखिए अच्छी तरीके से पक रहा है मेडियम गैस रख दिये हैं इसको अब हम पलड देते हैं यह देखिए इस तरीके से आप अब लगाएंगे यह देखिए टमाटर की चटनी हम लगा रहे हैं फो अब धर की बनी हुई टमाइटो चटनी हो है इसपे हम आलो मसाला एड़ कर रहे हैं यह देखिए इस तरीके से मालो मसाला रख दिये हैं कि देखिए बहुत करारा और क्रिस्पी है इसको निकाल ले रहे हैं इसी तरीके से अब हम और बना ले रहे हैं इसमें भी हम चत्नी लगा ले रहे हैं अब हम इस पर रखेंगे अलू मसाला इस तरीके से अब इसको मोड के हम निकाल ले रहे हैं यह हमारा ढोसवन की रेडी हो रहा है आप लोग जरूर बताएएगा हमारा तरीका कैसा लगा अगर हमारा तरीका अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक सेयर सस्क्राइब करिएगा सभी भाई बहनों को नवश्कार और धन्यवा देन हमारा तरीकार और बताओी बही जसे वड़ी है वंताओ।